कि ऐसा लगता है कि अभी अभी आ रहे हैं भवंते महराज मनुने का धीरज रखो इतने ही में त्रप्त हो गई हो तुम हेल्थ मिल गई वस्त त्रप्त हो गई है केवल तुम्हारा लक्ष स्वास्त बनाना था कि परमात्मा को प्राप्त करना अच्छा बोलो आज कल लोग हेल्थ बनाने में लगे हुए हैं परमात्मा को प्राप्त करने में नहीं लगे हैं एक सज्जन बोले महराज जी हम लोग बृत करते हैं एकादसी का बृत करते हैं अमावस का बृत करते हैं सोमार का बृत करते हैं मंगलवार का बृत करते हैं बृत इसलिए करते हैं कि भगवान मिलें मैंने का मूर्ख मत बनाओ जिस दिन तुम बृत करते हो उस दिन एक हजार रुप्या का पेमेंट हो जाता है फलहार में बोलो होता कि नहीं होता है जिस दिन लोग बृत करते हैं उस दिन हजार दो हजार का फलहार बन जाता है कि नहीं बन जाता भोजन से ज्यादा महगा पड़ता है कि नहीं पड़ता है तो तुम भगवान को प्राप्त करने के लिए बृत कर रहा है कि हेल्थ बनाने के लिए कर रहे हैं बोलो भाई जुमूट क्यों बोलते हो ये बृत का नातक क्यों करते हो याद रखना बृत तो ये है जो मनुजी कर रहे हैं बोलो है बृत की नहीं ये मनुजी जो कर रहे हैं यही बृत है ये नहीं के पांच कलो कलाकंद खागाए वो 500 ग्राम मलाई खागाए वो एकादसी हो गई बहुत बढ़ी आएकादसी रही आज तो क्या पूछना ये ब्रत है ये ब्रत नहीं है प्यारे केवल मात्र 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 फलहार हो लगुनात फलहार अलपाहार फलहार में भी अलपाहार जिससे हमारा शरीर शिकस्त ना हो जाए हम कम से कम चलने फ्रने की छमता रख सकें इसके लिए हम मात्र फलहार में भी अलपाहार लें स्वल्पाहार जिसको कहती है ठीक है ना तब माना जाएगा कि सच्चा तुम ब्रत कर रहे हो सच्चा ब्रत भी माना जाएगा समझे लो एक बार हम क्या वतामें आपको इकादशी के दिन एक महत्मा मेरे पास आ गए बोले स्वामी जी एकादशी है मैं तो ब्रत हूँ मैंने का हमारे हाँ फलाहर बनता है भंडारे में तो वो तो सभी के लिए बनता है बोले माराजी वो हम भंडारे में गए थे तो पंगत तो हो चुकी है अब मैंने का अच्छा तो कोई बात नहीं है तब मैं विवस्था किये देता हूं समय से आप नहीं आए लेकिन आ गये हो तो आपको फलार मिलेगा मैंने का फालार में आप क्या लेते हैं यह बता हैं आप बताएं फालार में बोले मैराजी पांच कलो आम और पांच कलो कलाकंद और तीन कलो दही और दो कलो रबडी इतने नहीं मगादो अस परियाप्त क्या मैं कोई राच्छा सुन कादू हूं मैंने का देखूं ये लंबा बजट पुल इतना ही परियाप्त थे सीधी सी बात हम लोग खाने के लिए जी रहे हैं नहीं नहीं ये सिध्धान्त नहीं होना चाहिए हम खाने के लिए ना जीए हम अपने लिए ना जीए हम तो अपनों के लिए जीए और भगवान के लिए जीए भगवत प्राप्ति करने के लिए जीए ये सिध्धान्त होना चाहिए महराज मनु अपने लिए नहीं जी रहे हैं बोलो संपूर्ण विस्टु का कल्यान करने के लिए जी रहे हैं कि नहीं जी रहे हैं यह जो तपस्या कर रहे हैं वो अपने लिए नहीं कर रहे हैं बोलो संपून विश्टू के कल्यान के लिए तपस्या कर रहे हैं कि नहीं अगर मनुजी तपस्या ना किये होते तो प्रभु स्री राम का जन्म होता क्या प्रभु स्री राम का जन्म नहीं होता प्यारे ये जन्म की कथा में आपको सुना रहा हूँ, ये बड़ी मार्मिक कथा है, इस कथा को सुलोगे मन से तो तुम्हारा कल्यान हो जाएगा, सारी की सारी भ्रमात्मक इस्तियां समाप्त हो जाएगी, हमेशा हमेशा कि दूए, मैं निचोर सुना रहा हूँ, सार सुना रहा हूँ महराज मनु को बानी सुनाई दी तो हिष्ट पुष्ट तन भय सुहाए मानु अब भवंते आए जैसे अभी भवंते चले आ रहे हूं बानी ने कहा ब्रह्म नाध हुआ ब्रह्म बानी बोली मांगो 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 जो मांगोगे हम देने को तैयार है मांगो मनु जी ने का देने वाला जब तक सामने नहीं आ जाएगा तब तक हम क्या मांगें देने वाला सामने तो आवे ब्रह्म की बाणी ने का कि मैं दे तो सकता हूं ब्रह्म बोला मैं दे सकता हूं बाणी बोली मैं दे शकती हूं लेकिन बाणी ने का कि मैं आ नहीं सकती हूँ, ब्रह्म कहता है मैं आ नहीं शकता हूँ, दे सकता हूँ मनु जी ने का आप क्यों नहीं आ सकते हैं ये बताओ मनु जी ने का आप आ क्यों नहीं सकते हैं भगवान ने का इसलिए कि मेरा कोई आकार नहीं है आकार हो तब ना आवें मेरा कोई आकार ही नहीं है इसलिए मैं क्या दे दूँ आके बैसे दे सकता हूँ जो मांगोगे मनू जी ने कहा जिसका कोई आकार नहीं है मेरी दृष्टी में वो बिल्कुल बेकार जिसका कोई आकार ही नहीं है मेरी दृष्टी में वो बिल्कुल बेकार आपको देना है तो आकार लेकर के आना पड़ेगा मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या भक्तों को आपने दर्शन नहीं दिया भगवान ने का दिया तो यदि भक्तों को आपने दर्शन दिया है तो क्या मुझे दर्शन नहीं दे सकते बाणी ने कहा कि भक्तों ने आकार स्वयम दिया मुझे और जो भक्तों ने आकार दिया उसी आकार को लेकर के में आ गया है मेरा अपना कोई निजी आकार नहीं है एक संत ने तो बहुत अच्छी बात कहीं क्या ना मैं निराकार हूँ ना मैं साकार हूँ भक्त की भावना से तदाकार हूँ भक्त की भावना से तदाकार हूँ भक्त जैसा आकार देता है भगवान उसी आकार में आ जाते हैं को को नहीं जानता है भक्त प्रहलाद में भगवान का आकार चाहा तो खंब से न रिसंग बन सपर करके परगठ्ट हो गए ऑभक्त पहलाइत्प को दर्शन दे दिये कि नर्शंघ के रूप कौन नहीं जानता है कि मीरा को इसके प्याले में ही शाम सुंदर के रूप में प्रगट्ठों गए वो भिस ही भगवान बन गया वह बन गया विस भगवान किनी तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि भक्त जो आकार देता है भगवान उसी आकार में प्रिगठ हो जाते हैं मनु यदि तुम चाहते हो कि मैं आकार लेकर के आऊन। तो मुझे कोई आकार दो मैं वही आकार लेकर आऊंगा मालीजिए मैं अपने पसंद का आकार लेके आगया और तुमने कह दिया हमें ये पसंद नहीं है तो हम फिर मेकप करें जाके बापस जावें फिर मेकप करें तो ये उच्ट नहीं होगा इसलिए तुम्हीं बता दो आकार दे दो हम उसी आकार में आजाएंगे अब मनुजी आकार दे रहे हैं द्यान से सुनना है बहुत बढ़ी आग जो सरूप बस अरे सिल्मन माही ओ जही कारण मुन जतन कराई जो भु सुन्डी मन अरे मालस हन सा अगोन सगोन जही निगाम प्रसन सा देखें हम सरूप भरी लोचन क्रिपा करहू प्रनतारत मोचन देखें हम सरूप भरी लोचन क्रिपा करहू प्रनतारत मोचन क्रिपा करहू प्रनतारत मोचन जो भगवार सीव के हिर्दय में हिर्द्यस्त है वही रूप ले करके आप प्रगठ हो जाएं अच्छा आप सब जानते हैं भगवान संकर के हिर्दय में कौन सा रूप हिर्दियस्त है अब थोड़ा सा इस पर ध्याना करशित कराना चाहता हूँ जो स्वरूब बस्यू मनमाही संकर जी के मन में कौन सा रूप बसा हुआ है संकर जी के हिर्दय में कौन सा रूप हिर्दयस्त है अच्छा भाई आप जिसके नाम का जब करते हो इमानदारी से बताओ वही परमात्मा आपके हिर्दय के अंदर आएगा कि निश्चित आएगा और संकर जी जिसके नाम का जब करते हैं वही भगवान स्यू के हिर्दय में हिर्दयस्त है तो अब संकर जी से पूछा गया कि आप किसके नाम का जब करते हैं तो संकर जी तो तुम पुनि राम राम दिल राती ओ सादर जब हूँ अनंग अराद बोलो भगवान संकर दिन रात राम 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 बोलो यही जबते हैं कि नहीं तो संकर जी के हिर्दय में राम जी बैठे कि नहीं बैठे और बोलो आज मनु जी सगुन साकार रूप में स्री राम को ही प्राप्त करेंगे कि नहीं करेंगे करेंगे आपने सुईकार कर लिया कि हां माराज करेंगे तब तक एक सजन खड़े हो कि बोले माराजी रुको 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 मैंने का क्या बात है क्या बात है बोले इसमें हमें संका है मैंने का संका क्या है बोले आपने ये का तुम पुन राम राम दिन राती सादर जपहु अनंग अराती राम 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 दिन रात संकर जी जबते हैं हम ने कहां जबते हैं तो फिर गोसामी जी ने ऐसा क्यों लखा कि राम राम सिव सुमरन लागे तो जाना सती जगत पती जागे इसका मतलब फोए थे तबी जगे तो दिन रात कहां हो गया अब कहां दिन रात है आप ही बताएं मैंने माथा पकड़ लिया क्या बताओं इसको क्या समझाओं कैसे समझाओं अच्छा चौपाई ये भी है कि नहीं राम राम सी उस्तुमरन लागे तो जाना सती जगत पती जागे और एक चौपाई ये भी है जो मैं कह चुका हूँ तुम पुने राम राम दिन राती दिन और रात तो कहे मारा दिन रात अगर राम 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 संकर जी जपे तो फिर ऐसा क्यों लिखा कि जाना सती जगत पती जागे जागेवानी सोए थे तो सोए थे तो राम राम कैसे कहे आप ही बताओ मैंने का सास्त्र कहता है तुम समझते नहीं हो सास्त्र कहता है सास्त्र की बात माननी चाहिए तो वोले सास्त्र क्या कहता आप बताईए सास्त्र कहता है कि आप जब सोने लगें तो सोने के पहले आप राम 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 कहके सो जाएं और जब जागने लगें तो राम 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 कहकर के जागें इससे होगा क्या? सास्त्र कहता है इससे ये होगा कि कोई भी प्रानी राम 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 कहके सोएगा और राम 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 कहके जगेगा तो सोने और जागने के मध्ध में जितनी भी स्वासाइं चलेंगी वो सब राम नाम के भजन से जोड़ दी जाएंगी इसलिए सोते समय भी आपका भजन ही माना जाएगा अब बोलो इसमें कोई घाता है इमानदारी से बताओ अब किसी भी पार्टी का आदमी हो राम राम कहके सो जावे तो कोई दिक्कत है बताओ भईया कौन परिशानी की बात है फाइदा ही है कि राम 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 कहके हम सो रहें राम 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 कहके हम जगें यही नियम है वो आजकल बड़ी भीडमना है आजकल लोग सोते हैं तो राम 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 कहके नहीं सोते आजकल लोग तेली वीजन देखके सोते वो लो सोते की नहीं सोते घर घर में टीवी लगी है तीवी देखके सोते हैं लोग अच्छा जब जगते हैं तो राम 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 कहके नहीं जगते हैं संकर जी राम राम कहके जगे पारवती जी समझ गई सती जी समझ गई मेरे पती जग गई क्योंकि राम राम कह रहे ओ आज कल की पत्नी समझ जाती है पती जब जगता है कब समझती है पती राम राम कहे तब नहीं समझती पत्नी जग गए पती कहे चाय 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 तो पत्नी समझ जाती जग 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 तुरंत चाय की विवस्था करो अच्छा बोलो चाय बना के ले जाती है बैड़ाई पर बैठे बैठे पी लेते हो कि नहीं पी लेते हो वो चाय है कि जहर है सोचो जराद और मैं कहता हूँ कि चाय चाय कहके तुम जगे तो दिन भर तुमारा चाय चाय में नकल गया चाएं चाएं का मतलब है असांती क्यों चाएं चाएं का मतलब क्या है तुम सब जानते हमारी भासा समझ रहे हो कि नी समझ रहे हैं चाएं चाएं का मतलब है असांती मैं दावे से कहता हूँ चाएं चाएं कह करके मत जगो प्यारे राम राम कह करके जगना जो राम राम कहे करके जगते हैं उनका पूरा दिन सांती में बितीत होता है शांती में गुजर जाता है क्योंकि राम राम से सांती मिलती है राम जी के नाम से क्या मिलती है सांती मिलती है मोलो मिलती है कि नहीं मिलती है राम नाम इसलिए लिया जाता है राम नाम का जब इसलिए किया जाता है क्योंकि शांती का अन्भव होता है सांती प्राप्त करना है तो राम राम जपो मैंने का इसलिए भ्रम दूर करो संकर जी का 24 घंटे का राम राम जपना माना जाएगा क्योंकि स्वासाओं से वो राम राम ही निकलेगा इसलिए सोने की स्थिती में जो स्वासाइं निकली हैं वो सब राम नाम के संकिर्तन से जोड़ दी जाएं ब्रह्म उसका दूर हुआ अब यहां महराज मनु कहते हैं कि जब तक आप सामने महीं आ जाएंगे और आकार में वही दे रहा हूँ जो भगवान संकर के हिर्दय में हर्दियस्त है जो भुसुंडी जी के मन मानस में हर्दियस्त है मन मानस में इस्थित है जो भुसुंडी के मन मानस में इस्थित है जो शिव जी के हिर्दय में हर्दियस्त है वही आकार ले करके आप आ जाएं तो संकर जी के हिर्दय में कौन सा रूप है राम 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 और राम कौन है रगवंस भूशन राम बोलिए रगवंस भूशन राम की जल वही राम है इसलिए नील सरो रुह नील मनी नील नीर धर्श्यां लाजय तंसो भान रखी कोटी कोटी सतकाम बात समझ में आ गई नील सरोरो ही नील मनी नीला मुजश्या मलको मलां गम सीता समारो पितवाम बहागम बोलो वही नीला मुझश्याम है की नहीं हमारे राम जी कैसे हैं नीला मुझश्याम है की नहीं और नील सरोरोही नील मनी नीर नीर धर श्याम सामने प्रगट हो गए और जैसे प्रगट हुए तो कहा मनू अम में आ गया हुई एक काम करो जल्दी मांगो जल्दी मांगो क्योंकि तुमने बुलाया मैं चलाया कोई दूसरा बुलाएगा हमें जाना पड़ेगा इसलिए जल्दी जो मांगो मैं फटाफट दूँगा वो चला जाओंगा जल्दी मांगो मनु जी बोले जल्दी जल्दी मत कहो हमको इतनी जल्दी नहीं है जब आप फुरुषत में हो तब आजाना अभी चले जाओ अगर ज्यादा जल्दी है तो हमें जल्दी वल्दी की जड़ुएत नहीं है आप तो फुरुषत में हो जाओ तब आओ आराम से फिर मैं मांग लूँगा अमें कोई दिक्कत नहीं सत्रूपा जी देखो आये हुए भगवान को वापस मत करो मांग लो मनुजी नब स्टूपर रहो। कि तुम नहीं जांती होसा तुम सांत रहो जो मैं कहूं उसको। तुम सुविकार करना च्थू थीक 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 धी कि आज कल लेकिन कितनी मर्यादित हैं पती ने इशारा किया तो तुरंत पीछे हट गई और हाथ जोड़के खड़ी हो गई ऐसा होना चाहिए धरम पत्नी को मैं इसलिए कहता हूँ कि हे भगवान यदि समाज में नारी का सरूप होना चाहिए तो भगवती सीता जैसा होना चाहिए और पुरुष का सरूप होना चाहिए तो स्री राम जैसा होना चाहिए आज यही यग भगवान से मेरी कामना है यही मनत मनोती है कि यह यग भगवान समाज में पुर्षों को स्री राम से जोड़ देना और समाज की नारियों को भगवती सीता से जोड़ देना यही कामना है आज हर व्यक्ति चाहता है कि मेरी पत्मी सीता जैसी हो क्यों लेकिन ध्यान रखना अगर तुम ये चाहते हो कि है भगवान हमारी पत्मी सीता जैसी हो तो तुम्हें राम जैसा बनना पड़ेगा ये नहीं कि पत्मी सीता जैसी हो तुम खरदूसर हो तो क्या मतलब निकला कोई अर्थ निकला इसलिए प्यारे राम तुम्हें बनना होगा तो निश्चित है कि तुम्हारी पत्नी सीता बन करके तुम्हें दिखाएगी आज सत्रूपा जैसी मर्यादित पातिप्र धर्म का पालन करने वाली पती पराएणा आज हाँ जोड़ करके खड़ी हैं भगवान ने का अच्छा ठीक है आप अपनी विधा से मागें आराम से मागें अपनी विधा से मागें क्या चाहिए अब मनुजी कहते हैं दानस्रो मनि क्रिपा निधी नात कहूं सत्वा दानस्रो मनि भगवान बोले डारेक्ट मांगो विशेशन लगाने की कोई जरूवत ने तुम तो सीधा मांगो हम दें हो चले जाए यह दानस्रो मनि क्यों कह रहे हो मनुजी ने कहां मागने का तरीका दुनिया वालों को बता रहा हूं हमारी संतान मनु की संतान आंगे होगी तो अपनी संतान को मैं यह संके दे रहा हूं कि मागने का यही तरीका है इसी विधा से मांगो जैसे अतिरूद्र महायग हो रहा है 1111 कुंडात्मक अतिरूद्र महायग अब बोलो भाई आप सबने सहयोग किया कि नहीं किया सबने सहयोग ना किया होता तो इतना बड़ा ये कुंब कैसे लग जाता ये विदुसा जिले का कुंब नहीं है प्यारे ये भोपाल संभाग का कुंब नहीं है ये पूरे मत्ध नहीं है ये सोभाग जो आज तुम्हें मिला है और मैं आंगे इस यग्जी की विसेष्टा बताने जा रहा हूं और रगवन्ष की विसेष्टा भी बताने जा रहा हूं कि रगवन्ष में कैसे कैसे यग हुए हैं आकर एक्ष्वाक्वन्ष रगवन्ष के रूप में प्रत वह लए दो लेते हैं कि नहीं लेते कैसे रगवंश हुआ कि विसेस्ताओं से हुआ है बस धियान से सुनना मन लगा करके सुनना आंगे वो सारी किशारीपारि दर्शिता आपके सामने आ जाएगी और इसी कथा में आप सबको सुनने को मिलेगा आज तो विसाल जन्शमुदाए जहां भी निगाहे डाल रहा हूं वहां केबल हमें भक्त ही भक्त दिखाई दे रहे हैं पीछे तक यह पांडाल भी बढ़ाया गया है शायरों में लेकिन मै देख रहा हूं देवियों की दिरगा में देवियों ने अपना पांडाल को पूरा भर दिया है और पुर्षों की दिरगा में पुर्षों ने इस पांडाल को भर दिया है मुझे लगता है कि यह पांडाल बढ़ता रहेगा आप बढ़ते रहेंगे तो पांडाल बढ़ता रहेगा लेकिन भंदारा सो दसवां ही तारीक को होगा है समानियगों में जैसे पुरणाहूती के बादबनारा होता वैसा तो प्रती दिन भंदारा ला उससे बड़ा दारीक चल रहा है वो भंदारा नहीं होगा दस्तारी का महा भंदारा होगा प्यारे वो साधारण भंदारा नहीं होगा यह कुम्भ लगा हुआ है यह महा कुम्भ लगा हुआ है आज महराज मनू कहते हैं मागने का तरीका में बता रहा हूँ क्योंकि यग्गně के लिए आपने मांगा अच्छा तो मागने का भगवान मुझकरा के बोले तरीका क्या है जरा हमें भी बता दू का यही तो दान सिरो मनी आप दान सिरो मनी हैं दानियों में सिरो मनी जैसे आप किसी कंजूस के हां मागने जाएं समझे न जरा तरीका किसी कंजूस के हाँ मागने जाएं एक सज्जन बोले महराज कंजूस क्या होता है कंजूस क्या होता है मैंने का कंजूस अलग होता है मक्खी चूस अलग होता है बोले मक्खी चूस अलग है हमने का हाँ बोले गजब की बात है हमने कंजूस सुने थे मक्खी को अलग कर देगा वो कंजूस कंजूस मक्खी को अलग कर देगा और मक्खी चूस घीग में मक्खी पड़ गई तो मक्खी को लेगा फिर चूसेगा उसे फिर अलग करेगा ये मक्खी चूस लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कंजूस और मक्खी चूसों की बात हम दिए की एक साल चलाते थे हमने का दस ग्राम घी एक साल तो गजब की बात है कि अगने शक्ति नसT दस ग्राम घी कैसे चलेगा एक सा कुले नहीं गी यह चलक फोर और ढकन खोलते थे बहुजन के समय और सीधा सीख गालते ठे ते में घूमादेते थे और भजब करके कि हमारे बाप तो ऐसे थे और बाप के बाप बाप के बाप तीन चार पीडी से सो ग्राम घी खतम नहीं हो रहा। मैंने का तो तेरी तीन प्ली से सो ग्राम घी खतम नहीं हो रहा हो कैसे बोले इसके पिता और पिता मैं तो धकन खोलते थे और सीख डालते थे और फिर दाल में घुमाते थे हमारे पुर्खे तो मैं धकनाई के दाल में घुमा के सीधे रख देते थे धकन मकन खोलने की जरूर तहीं लो आप बोलो भाई ये इस्थिती है लेकिन याद रखना आप रगवंशियों ने उदारता से दान किया है रगवंशियों दानी होते हैं दान वीर होते हैं दान करना जानते हैं रगवंश के इतिहास में हम आपको कितने प्रकार के दानी हुए हैं अभी बताएंगे थोड़ी देर में त्रिराम के जन्म के पहले और आपने दान दिया है, खुल करके दान दिया है और जो नहीं दे पाए हैं वो निस्चित है कल परसों तक पेमिन्ट पूरा कर देंगे है ना, कंफर्म है क्योंकि रगवंसी जो कह देते हैं वो करते हैं इसलिए एक बार कह दिया तो कह दिया है प्रान जाएं बर बचन न जाई रगवंसी जो कह देते हैं वो ही करते हैं प्यारे तो आओ भगवान कहते हैं कि दानस्त रोमनी बोले विसेष्टा यही है प्रसंसा करनी पड़ती है किसी कंजूस के हां लेने जाओ तो वो देना नहीं चाहता है लेकिन आप जैसे ही पहुँचें तो यह कहें आपके पिताजी तो इतने उदार थे कि पूरे जिले में उनकी प्रसंसा हो रही है और आप उनसे सोगना उदार है तो कुछ नहीं देगा तो कुछ देगा कि नहीं देगा जल्दी वोलो कंफर्म है कि कुछ ना कुछ जरूर देगा मना नहीं करेगा इसलिए मागने का तरीका होता है प्रभू इसलिए मैं मागने का तरीका दुनिया को बता रहा हूं आपकी प्रसंसा नहीं कर रहा हूं ताकि दुनिया के लोग मेरी बात को सुन लें समझ लें इसलिए दाल सिरो मनि क्रिपाल निधी नाथ कहूं सत्भाव और चाहूं तुम ही आप अई को चाहर है आपको भगवान बोले ये तो विचित्र मांग है तुमारी केवल हम तुमारे ही बंधन में बग जाएं तुमारे होके रह जाएं बस फिर पूरे संसार का क्या होगा इसलिए हम से कुछ मांग लो लेकिन तुम हमी को मांग रहे हो मनु जी बोले तो कोई बात नहीं है तुमही समान सुत आप नहीं तो आपके समान कोई सुत हो उसे लेके आ जाओ उसको दे दो सत्रूपा जी बोली मांगना था तो सुत क्यों मांगा इतना बढ़िया सुत घरई में छोड़के आए और फिर सुत अरे सुत जब नालायक हो तब दूसरे सुत की दिमंड करना चाहिए क्यों भई और यदि सुत लायक है तो पूर्णता आजाती कि नहीं आजाती है अच्छा भाई बताओ मनुजी का जो सुत था कल मैंने सुनाया था ना लायक था की नहीं था पिता के पदचुनों पर चलने वाला था की नहीं परम आज्याकारी है की नहीं जब इतना बढ़िया सुत है तो उसी को बुला लेते क्या दिक्कत थी लेकिन जबल सुत ऐसा क्यों मनुजी ने का अभी तुम चुपराओ अभी तुम चुपराओ मैं अभी बताओंगा सब कुछ बताओंगा आप नहीं आ सकते हो तो आपके समान अगर सुत मिल जाए तो उसको भेडो भगवान बोले यही तो बात है राम समान राम निगम कहें बोलो राम जी के समान राम जी है दूश्रा कोई है दूश्रा कोई नहीं है भगवान बोले दूश्रा कोई है नहीं मेरे समान तो मैं ही हूँ दूश्रा कोई नहीं कह तो दूसरा नहीं है तो आप ही आजाओ आप सरिस खो जाओं कहां जाई निर्फ तुए तर्णे होब में आई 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 हमको दोहराना पड़ता है देखो डवल महनत पड़ रही है मेरे उपर कि हम पर देखने होब में आई